नमस्कार दोस्तों, ITR due date for auditable assessees for the assessment year 2020-2021 क्या होगी, ये पर्टिकुलर विषय पर एक छोटा सा कंफ्यूजन मार्केट में हुआ कि सर उनकी ड्यू डेट ऐसे असेसीज के केस में जहां tax audit एप्लीकेबल नहीं है, क्या वो 10 जनवरी या 15 जनवरी तो नहीं है या 15 फरवरी है। तो उसी विषय पर एक छोटी सी क्लैरिटी लेकर के with the proof of law आपके सामने आ जा रहा हूं। तो दोस्तों सबसे पहले आपके सामने notification number 93/2020 dated 31st of December 2020, जिसके थ्रू भारत सरकार ने ड्यू डेट्स को फर्दर एक्सटेंड किया था, उस नोटिफिकेशन में क्या बात सरकार ने करी आपके सामने रखता हूं। Furnishing of return under section 139 thereof, the time limit for furnishing such return shall in respect of assessees referred to in clause A and clause double A of explanation 2 to subsection 1 of the said section 139 stand extended to 15 day of Feb 2021। यानी ऐसे असेसीज जो सेक्शन 139 सबसेक्शन 1 के एक्सप्लेनेशन 2 के clause A clause double A में वर्णित है, मेंशन्ड है, उनके लिए due date of filing return sir 15 फरवरी 2021 होगी। और बाकी के असेसीज के लिए जैसा कि आपको पता है कि आज यानी 10 जनवरी 2021 को ड्यू डेट समाप्त हो गई। हाँ, ऐसे असेसीज जिनके लिए आज ड्यू डेट समाप्त हो रही है वो भी 31 मार्च तक with delay payment fees as per section 234F अपनी रिटर्न भर सकते हैं। अब मेरा जो मेन मुद्दा था वो क्या था कि ऐसे असेसी सर जो tax audit के कवरेज में तो नहीं है पर किसी और प्रकार से ऑडिट में कवरेज है, जैसे ट्रस्ट बारह डबल ए की ऑडिट में आते हैं जिनके लिए आप form 10B अपलोड किया जाता है, या ऐसी कंपनीज एलएलपीज जिनके लिए ऑडिट एप्लीकेबल है, वहां पर सर ये जो सेक्शन, अब यहां आइएगा दोस्तों, प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 139 से आपको DueDateExtension की पुष्टि करा देता हूं कि जो ड्यू डेट पहले से थी सर 31 अक्टूबर, उन असेसीज के लिए जो कंपनीज हैं या ऐसे पर्सन जो कंपनी नहीं है लेकिन जिनकी books of account document income tax law में ऑडिट कराने की आवश्यकता है, जैसे tax audit या ट्रस्टों के केस में form 10B की रिपोर्टिंग, या जो किसी और लॉ में ऑडिट कराने के लिए लाइबल हैं पर कंपनी नहीं है, से फॉर एग्जांपल एलएलपी, या किसी ऐसे व्यक्ति के केस में जो किसी ऐसी फर्म के पार्टनर हैं, चाहे वर्किंग पार्टनर हो चाहे स्लीपिंग पार्टनर हो, जिनके केस में IncomeTax एक्ट में या किसी और लॉ में ऑडिट की एप्लीकेबिलिटी है। मैं यहां पर कोऑपरेटिव सोसाइटीज को भी जोड़ सकता हूं। इन सब असेसीज के लिए sir due date of filing return जो पहले 31 अक्टूबर थी दोस्तों, वो बढ़ करके भारत सरकार ने इस 31 दिसंबर के नोटिफिकेशन से 15 फरवरी 2021 कर दी। ये बात मैं आपके सामने स्पष्ट रूप से रखना चाहता हूं ताकि इस विषय में कोई कंफ्यूजन ना हो। और ऐसे असेसीज सर जिनके लिए ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्टिंग है, उनके लिए भी sir due date of filing return बढ़ा करके भारत सरकार ने 15 फरवरी 2021 कर दी। हाँ, ये बात मेरी बिल्कुल आपको माननी पड़ेगी जैसा कि आपकी नॉलेज में है कि टैक्स ऑडिट रिपोर्ट फाइल करना, form 10B फाइल करना, फॉर्म 29B फाइल करना मैट रिपोर्टिंग के केसेस में, उनकी ड्यू डेट सर आपके लिए 15 जनवरी 2021 ही रहने वाली। लेकिन आपकी due date of filing return company के केस में, चाहे टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल है या नहीं है, अन्य व्यक्तियों के केस में जहां टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल है या किसी और लॉ में ऑडिट एप्लीकेबल है, या किसी ऐसे पार्टनर के केस में जो किसी ऐसी फर्म के पार्टनर हैं जिस पर IncomeTax लॉ में या किसी और लॉ में से एलएलपी एक्ट में ऑडिट एप्लीकेबल है, उन सब के लिए due date of filing return दोस्तों अब 15 फरवरी 2021 रहने वाली है। मुझे लगता है ये क्लैरिटी आपके लिए किसी न किसी प्रकार से काम की रहने वाली है। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहेगी और यदि आपके कोई प्रश्न हो तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने की भरपूर कोशिश करूंगा। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।